आप सभी का स्वागत है आज के मार्केट एनालिसिस वीडियो के अंदर। तो आज बहुत ही बढ़िया हमारा दिन गया। nifty के अंदर एक बहुत अच्छा मोमेंटम हमने यहाँ पे कैच किया, जिसके अंदर ऑलमोस्ट प्रीमियम तीन गुना हो गए और ऐसे ही मोमेंटम का हम इंतजार कर रहे थे। हालांकि मार्केट जहां खुला था वो थोड़ा पॉजिटिव टेरिटरी में था, क्योंकि बाईस हज़ार के लेवल के पास में खुला था, पर मैंने आपको मेंशन किया था एग्जैक्ट लेवल की बाईस हज़ार बीस का लेवल जब तक क्रॉस ना करे ऊपर की तरफ मत देखना ना। तो ऊपर के लिए मैंने लेवल भी मार्क किया था, उसको क्रॉस नहीं किया, उस वजह से ऊपर की हमारी कोई एंट्री नहीं हुई। अदरवाइज यहाँ पे पूरा पॉजिटिव टेरिटरी में मार्केट खुलने के बाद में जैसे ही आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी आई वहां पे थोड़ा मार्केट नेगेटिव हो गया। उस टाइम पे भाई मेरे को फिर भी एक न्यूज़ जो लग रही थी भाई थोड़ा पॉजिटिव लग रही थी भाई, क्योंकि मुझे लग रहा था कि भाई पॉलिसी रेट अनचेंज है, मतलब मार्केट को ऐसा कोई नेगेटिव बहुत ज़्यादा साइन नहीं है। तो समवेयर अराउंड इस लेवल पे एक छोटा सा स्कैल्प किया था मैंने ऊपर की साइड में, वो बढ़िया गया था। और उसके बाद में जो ये लेवल मैंने कल के लिए आपको मार्क करके दिए थे कि मार्केट एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, जैसे ही ये वाला डे लो तोड़ा तो यहाँ पे वन मिनट के टाइम फ्रेम पे हमने एक scalping एंट्री ली और वहां पे हमको निकलने नहीं दिया मार्केट ने, पूरा टाइम हमने बढ़िया होल्ड किया इतना बड़ा, और यहाँ पे एक बहुत अच्छा ट्रेड अपने को मिला। उसके अलावा छोटे छोटे स्कैल्प यहाँ पे, एक स्कैल्प यहाँ पे, दो स्कैल्प और किए थे, पर बड़ा ट्रेड जो हमको हाथ लगा ये बहुत अच्छा लगा। और कल भी हमारे को बिल्कुल लग रहा है कि भाई एक बड़ा ट्रेंड मार्केट में दिख सकता है, अगर नेगेटिविटी अगर मार्केट में कंटिन्यू रहती है तो एक नेक्स्ट लेवल की गिरावट आपको दिख सकती है। और जो ये लेवल दिख रहा है ये है ना आपको कल के दिन में आता हुआ दिख सकता है। क्या अपना प्लान रहेगा एग्जैक्ट हम देखेंगे। तो अगर मार्केट खुलता है भाई यहाँ से थोड़ा सा गैप डाउन समवेयर अराउंड मान लो इस एरिया में खुल जाता है, कहीं पे भी थोड़ा गैप डाउन खुल जाता है, गैप डाउन खुलेगा, नेगेटिव है मार्केट, जो लोग भाई होल्ड करके गए वो प्रॉफिट बुक करेंगे, तो हो सकता है थोड़ा ऊपर जाए, ऊपर जाता है ये टेस्ट करता है लेवल अच्छा है, नहीं भी करता है और वापस से एक नेगेटिव का साइन बनाता है, ऊपर जाता है वापस से जहां पे खुलता है उसको ब्रेक करने की कोशिश करता है। तो पाँच सौ हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और उसके बाद में साढ़े चार सौ सेकंड टारगेट। तो फर्स्ट टारगेट ये और सेकंड ये गैप डाउन के केस के अंदर जहां खुलेगा उस हिसाब से। अगर मार्केट खुल जाता है समवेयर अराउंड फ्लैट यहाँ पे और ये सारे लेवल निकालता है भैया ना छह सौ अस्सी वाले ये लेवल्स जो आज का डे लो था, तो भी हम नेगेटिव की तरफ यही एम करेंगे। यहाँ पे थोड़े ज़्यादा पॉइंट अपने को कैच करने को मिल जाएंगे, एक सौ पचास पॉइंट लगभग यहाँ पे nifty में अपने को मिल सकते हैं। इन केस मार्केट मान लो फ्लैट भी नहीं खुलता है, गैप डाउन भी नहीं खुलता है और थोड़ा सा भाई गैप अप खुल जाता है, और भाई अगर गैप अप खुलेगा ना तो उस केस में क्या होगा भाई, थोड़ा सा भाई प्रॉफिट बुकिंग फिर उस केस में भी भाई थोड़ा सा नीचे आ सकता है। और फिर अगर इसको क्रॉस करता तो उसके बाद में एक रेंज बाउंड मार्केट रह सकता है और एक बिल्कुल डे टाइम फ्रेम पे इनसाइड कैंडल स्ट्रक्चर मार्केट इस तरीके से बना सकता है। गैप अप के केस में बड़ा मोमेंटम मुझे नहीं लग रहा है, जब तक मार्केट पॉजिटिव तभी होगा भाई मार्केट, जब तक बाईस हज़ार के लेवल ये क्रॉस नहीं करता ना तब तक पॉजिटिव की साइड में मत देखो, तब तक नेगेटिव की साइड में देखो, या फिर छोटे स्कैल्प कर सकते हो अगर गैप अप हुआ तो बड़ा ट्रेंड आपको हाथ में नहीं लगेगा।
इसके अलावा देख लेते हैं बैंक nifty में, बैंक nifty भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। हालांकि मैंने nifty में सारी ट्रेड्स ली थी क्योंकि एक्सपायरी थी nifty की, और यहाँ पे कैपिटल का बड़ा बनने के चांसेस थोड़े ज़्यादा रहते हैं। बैंक nifty में भी अगर आपने ट्रेड किया होगा तो मैं बोल रहा था कि ये एक रेंज बना रहा है, देखो मार्केट समवेयर अराउंड ये रेंज, तो इस रेंज का जैसे ही ब्रेकडाउन आया तो उसके बाद में भाई मार्केट में मैंने बोला था बड़े पॉइंट कैच करने की कोशिश करो भाई, 700 पॉइंट का मोमेंटम बैंक nifty में भी देखने को मिला है, जो कि बहुत बड़ा मोमेंटम है। और यहाँ पे काफ़ी अच्छे पैसे लोगों ने बैंक nifty में भी अगर लेवल्स के हिसाब से ट्रेड किया होगा तो पक्का बनाए होंगे। इसके अलावा बैंक nifty में भी अगर कल के लेवल के लिए देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल्स दिख रहे हैं मुझे कल के लेवल के लिए। अगर बैंक nifty जितना वीक हो गया है ना, अगर फ्लैट खुलता है या हल्का गैप अप खुलता है, वापस ये सारे लेवल निकालता है, 500 वाला लेवल नज़दीक है भाई, कम से कम ये वाला ट्रेंड इतना पॉइंट्स ये और 400 पॉइंट आपको देने के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा है। मिनिमम इतने पॉइंट कैच करने का मौका मिलेगा नीचे। तो कल अगर नीचे की तरफ का ट्रेंड मिला तो बड़ा टारगेट रखना, छोटा टारगेट नहीं रखना भाई, 100-200 रुपये लेके मत निकलना, पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये पर लॉट देने वाला मोमेंटम आपके हाथ लगेगा, तो पूरा बड़ा मोमेंटम कैच करने की कोशिश करना। फ्लैट खुलता है, नीचे आता है, बहुत अच्छा है, नीचे की तरफ 400 पॉइंट है, थोड़ा गैप डाउन खुलता है, प्रॉफिट बुकिंग आती है, वापस नीचे क्रॉस करता है, वापस फिर ये 500 वाले लेवल, तो मिनिमम ये लेवल्स मुझे कल दिखाई दे रहे हैं। अगर थोड़ा सा गैप अप खुल जाता है तो फिर एक रेंज बाउंड हो जाएगा, ये सब देखो ये स्विंग हो गया, नीचे ये हो गया, तो इसके बीच में ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके से कर सकता है, तो उसमें फिर ज़्यादा मजा नहीं रहेगा, वहाँ पर सिर्फ एक स्कैल्प कर सकते हो। ऊपर जाता है फाइव ई में बनाता है, हम शॉर्ट करेंगे, पर शॉर्टिंग में ही ज़्यादा ध्यान रखेंगे, बड़ा ऊपर के साइड का कोई भी ट्रेड प्लेस मत करो जब तक बैंक nifty तो भाई बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, 47,000 जब तक क्रॉस नहीं करता मुझे नहीं लगता कोई बड़ा अप ट्रेंड अपने को बड़ा एक साथ अप ट्रेंड मिलेगा। अगर मिलेगा तो भी वो मिस करना ज़्यादा अच्छा रहेगा, नीचे की तरफ ज़्यादा फोकस रखो जिस तरीके की नेगेटिविटी मार्केट में बनी है। बाकी देख लेते हैं सेंसेक्स का कल एक्सपायरी है, वहाँ पे भी एक अच्छा ट्रेड अपने को मिल सकता है। सेंसेक्स जिस तरीके का दिख रहा है सेंसेक्स में, ये तो पुराने लेवल है भाई, उस दिन तो 33 टाइम्स 30 गुना ऑलमोस्ट पैसा हुआ था भाई सेंसेक्स के अंदर। तो कल के दिन में भी बहुत अच्छे लेवल्स अपने को दिख रहे हैं। आ, पुराने लेवल्स भी देखो बहुत अच्छे से काम किए होंगे अगर ये सब आपने ट्रेड लिया होगा, थोड़ा सा फ्लैट किया। यहाँ पे देखो एक लेवल दिख रहा है अपने को, क्या भाई इकहत्तर दो सौ, इकहत्तर दो सौ का लो लगाया है। अब यहाँ पे सीधा सीधा बात है कि भाई अगर फ्लैट खुलता है ये लेवल निकालता है भाई 71,000 का लेवल बहुत ही पास में है, तो ये 200 पॉइंट तो सीधे सीधे आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। और अगर ये सब लेवल्स ब्रेक करता है भाई, देखो ये लेवल टेस्ट हो चुके हैं, तो फिर भाई नेक्स्ट आपको भाई कम से कम यहाँ पे मेरे को दिख रहा है और 500 पॉइंट आते हुए, तो ये सब लेवल है ना, ये सब लेवल आपके हो गए ऑलमोस्ट और 700, तो मतलब यहाँ पे 200 यहाँ पे और 300 पॉइंट यहाँ पे, तो 500 पॉइंट गिर सकता है अगर भाई यहाँ से अगर ये 71,000 ब्रेक करेगा तो 300 पॉइंट आपको और दिख सकते हैं।
मान लो थोड़ा गैप डाउन खुलता है, वही सेम आप मान के चलोगे, थोड़ा ऊपर ही जाएगा, वापस नीचे क्रॉस करता है 600 वाले है ना, सत्तर छः सौ, सत्तर पाँच सौ के टारगेट के लिए आप एम करोगे। तो कल नीचे की तरफ बड़ा एम रखना है, ऊपर खुलता है फिर वही ये रेंज बाउंड रह सकता है, थोड़ा ऊपर गया, ये नीचे इसको टेस्ट किया, फिर ऊपर गया, तो रेंज बाउंड हो सकता है। तो ऊपर के लिए ज़्यादा मत देखो, नीचे के लिए बड़े पॉइंट्स का एम रखो। बाकी अगर अभी तक आपने कोर्सेज वगैरह प्लान नहीं किया है तो हमारी वेबसाइट है Trading with Karol, वहाँ पे जा सकते हो। कंप्लीट trader कोर्स पे आज के लिए मैंने डिस्काउंट भी दिया था, क्योंकि बहुत अच्छा हमारे भाई लोगों का सबका प्रॉफिट बना और पूरा होल्ड करने का मौका मिला, क्योंकि हम बहुत दिनों से वेट कर रहे थे, दो तीन दिन से जिस तरीके के रेंज बाउंड था कि एक बड़ा एम लेके जाएंगे, तो बढ़िया बड़ा टारगेट मिला। तो आपको अगर भाई स्टडी करनी है, सीखना है, तो जाके आप कंप्लीट trader कोर्स प्लान कर सकते हो। ये कूपन कोड जो आपको दिख रहा है, इसकी जगह दूसरा coupon code hero one one, hero eleven आप यूज कर सकते हो एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए। बाकी आ, मिलते हैं कल सुबह नौ बजे लाइव ट्रेड के अंदर। और सेंसेक्स के अंदर पुट साइड में बड़ा पैसा बन सकता है, याद रखना। तो भाई बड़ा एम करना है, छोटा एम करके काम मत करो, सौ सौ रुपये बनाओगे भाई एक बार में गंवा दोगे। बड़ा एम करना है तो बड़े टारगेट के लिए वेट करेंगे। बाकी मिलता है कल सुबह नौ बजे।